Hello friends, welcome to my YouTube channel englishwithmaya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो हमारी सीरीज चल रही है प्रैक्टिस सेशन की, जिसमें है English grammar plus vocab पढ़ रहे हैं। आज practicesessionday11 है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। ये फ्रेंड जो ये हमारी प्रैक्टिस सेशन हो रही है, ये आपकी टीचिंग सब्जेक्ट चाहे kvs tgt pgt हो या यूपी tgt pgt या फिर D triple S B, N V S, kvs, L T grade, all one day exam, सबके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड, तो आप लोग पढ़ सकते हैं। ओके, तो चलिए अब हम लोग क्लास को स्टार्ट करेंगे। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमारा वन वर्ड से है। A person one who easily believes other. एक ऐसा इंसान जो दूसरों पर विश्वास करता है उससे क्या करते हैं? बिलीवर, टूल, गुलीबल। तो राइट ऑप्शन इसका बन जाएगा ए, क्रेडुलस। क्या कहते हैं उसे फ्रेंड? उसे हम लोग बोलते हैं क्रेडुलस। क्रेडुलस मीन्स होता है जो दूसरों पर विश्वास करता है। बिलीवर मीन्स ऐसे विश्वास करने वाला। ठीक है, चलिए देख लेते हैं next question. To reduce in quantity value and force. ठीक है, किसी की क्वांटिटी को क्या करना, कम करना, वैल्यू या फोर्स को कम करना, उसे हम क्या बोलेंगे? डिडक्ट। डिडक्ट मीन्स होता है काटना। क्या होता है फ्रेंड? काटना। सर्टन मीन्स भी क्या होता है? छोटा करना। एनुअल, एनुअल आप जानते हैं वार्षिक। अबेट, अबेट मीन्स क्या होता है? कम करना। सो राइट ऑप्शन इसका क्या बन जाएगा? A, to reduce in quantity value and force का मतलब हो जाएगा अबेट। अबेट मीन्स क्या हो जाएगा? कम करना। देख लेते हैं next question. Anything made by human work और art. Anything made by human work और आर्ट, है ना, कोई ऐसी वस्तु जो किसके द्वारा बनाई गई हो? ह्यूमन द्वारा। ठीक है, तो वो क्या कहलाए? कारपेंट्री। कारपेंट्री मीन्स होता है जो बढ़ई द्वारा बनाई जाए, मतलब कि जो लकड़ी की वस्तुएं बनाई जाए। आर्टिफैक्ट मीन्स होता है जो ह्यूमन वर्क द्वारा मतलब बनाई जाती हैं चीज़ें, उसे बोलते हैं आर्टिफैक्ट। पोएट-, पोएट्री, पोएट्री मीन्स होता है मिट्टी के बर्तन बनाने वाला। कौन होते हैं? जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं उसे हम बोलते हैं पोएट्री। ठीक है, हैंडीक्राफ्ट होता है जो हाथों से बनाई गई चीज़ हो। किससे? हाथों से बनाई गई चीज़ को हम बोलते हैं हैंडीक्राफ्ट। पोएट्री बर्तन मतलब मिट्टी के बर्तन बनाने वाला, कारपेंट्री मतलब कि लकड़ी के खिलौने बनाने वाला, आर्टिफैक्ट मतलब जो ह्यूमन के आर्ट को बनाने वाला। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट।
परनीसियस का एंटोनिम्स बताना है, ठीक है। एंटोनिम्स मीन्स क्या होता है? विलोम शब्द। तो परनीसियस मीन्स क्या होता है, पहले तो ये जान लीजिए। परनीसियस मीन्स होता है हानिकारक। क्या होता है फ्रेंड? हानिकारक, ठीक है, जो हमारे लिए क्या हो, हानिकारक हो। नॉर्मेलिटी मतलब कि जो नॉर्मल हो। मैलिसियस, मैलिसियस मीन्स क्या होता है? जो दुर्भावनापूर्ण हो। क्या हो? दुर्भावनापूर्ण हो। सेलिट्री, सेलिट्री मीन्स होता है जो लाभदायक हो। क्या? लाभदायक हो। और हार्मफुल मीन्स होता है जो हानिकारक हो, ठीक है। तो अब इसमें हमको क्या बताना है? इसमें बताना है एंटोनिम्स। तो इसका बन जाएगा बी, सॉलिटरी। सॉलिटरी का क्या हो जाएगा? लाभदायक, क्योंकि हानिकारक, हानिकारक का अपोजिट बन जाएगा लाभदायक। सो राइट ऑप्शन बी बन जाएगा। देख लेते हैं नेक्स्ट। इरेसिबल, इरेसिबल का एंटोनिम्स बताना है। क्या बताना है फ्रेंड? एंटोनिम्स बताना है इरेसिबल। तो इरेसिबल मीन्स पहले क्या होता है ये जान लेते हैं। इरेसिबल मीन्स होता है चिड़चिड़ा होना। क्या होता है फ्रेंड? चिड़चिड़ा होना। ओके, चिड़चिड़ा होना, ठीक है। तो चिड़चिड़ा होना, तो इसका हमको क्या बताना है? एंटोनिम्स। प्रॉम्प्टिंग मीन्स होता है जो तुरंत काम, तत्पर जिसे बोल सकते हैं, तुरंत जो काम किया जाए। एंग्री मीन्स नाराज होना। चेक मीन्स आप जानते हैं चेक करना। गुड नेचर्स मतलब जिसका नेचर कैसा हो, अच्छा हो, ठीक है। गुड नेचर्स वाला इंसान, एक चिड़चिड़ा वाला मतलब इरिटेशन, इरिस्केबल, ठीक है। सो राइट ऑप्शन इसका बन जाएगा सी, गुड नेचर्ड। क्या हो जाएगा फ्रेंड? गुड नेचर्ड। ओके, चलिए देख लेते हैं next. Six, once in a blue moon. अब इसका इडियम्स फ्रेज है, इसका मीन्स बताना है। Once in a blue means on full moon night, once in two weeks, every day, very rarely. अब देखिए जो प्रतिदिन मिलता हो, नो, वंस फुल जो रात भर मतलब मून की नाइट हो, वंस इन टू वीक्स तो दो सप्ताह में एक बार मिलता हो, नहीं। Very rarely, very rarely means होता है बिल्कुल कभी कभी। क्या होता है? कभी कभी, मतलब जो कब मिलता हो, बहुत रेयर केस में मिलता हो, ठीक है। क्या बन जाता है? वो बन जाता है हमारा वंस ए ब्लू मून, मतलब कि very rarely. So right option इसका बन जाएगा सी। क्या बन जाएगा फ्रेंड? सी। देख लेते हैं next question, looking for. Looking for हमारा इडियम्स फ्रेज है, ठीक है। लुकिंग फॉर, लुकिंग फॉर देख लेते हैं। Saw from a distance, found unexpectedly, touched, read quickly. तो लुकिंग फॉर मीन्स क्या हो जाता है? बी, फाउंड अनएक्सपेक्टेडली, मतलब अनएक्सपेक्ट किया गया हो जिस चीज़ पे, वो चीज़ मतलब खोजने पे क्या हो, मिल गई हो, ठीक है। In search of, found in unexpectedly, यही हो जाएगा आपका राइट ऑप्शन, ठीक है। From distance, touched, read quickly, ये आपके आंसर नहीं होंगे, ठीक है। सो राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा? बी, फाउंड अनएक्सपेक्टेडली।
देख लेते हैं next question, a dark horse. A dark horse क्या होता है? Hidden genius, hard working, brave, fast. So right option इसका बन जाएगा सी, ब्रेव। क्या बन जाएगा? ब्रेव। ठीक है, hidden genius, hard working, fast, ये तीनों ऑप्शन इसके नहीं होंगे। सो राइट ऑप्शन का क्या बन जाएगा? ब्रेव। ब्रेव मीन्स क्या होता है? बहादुर, वही हो जाएगा ए डार्क हार्स। देख लेते हैं नेक्स्ट, इसमें आपको प्रोवर्ब है, प्रोवर्ब आपको बताई गई है। प्रोवर्ब उसको पूरा फुल करना है, मतलब फिल करना है कि कैसे कौन सा वर्ड इसमें मिला लें कि वो फुल सेंस में बन जाए। Kill not the goose the lays of lays the eggs, कौन सा eggs? Golden, iron, silver, bronze. तो इसमें क्या भरा जाएगा? ना तो ब्रॉन्ज होगा, ना ही सिल्वर, ना ही iron. Golden eggs, kill not the goose the lays of golden eggs, ये होता है इसका प्रोवर्ब। ये फुल सेंस बन जाता है। ओके, ये, ये फुल गोल्डन अगर भर दिया जाएगा तो फुल सेंस में प्रोवर्ब हमारी बन जाएगी। ओके, एक कंप्लीट सेंस देने लगेगी। देख लीजिए ये भी एक प्रोवर्ब है। Diamond cuts iron, diamond cuts gold, diamond cuts silver, diamond cuts diamond. तो देखिए डायमंड कट्स के बाद ना तो आयरन होता है, ना ही गोल्ड होता है, ना ही सिल्वर होता है। हमेशा डायमंड कट्स डायमंड ही होता है। हीरो को कौन काटता है? हीरा ही काटता है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा? डी, डायमंड कट्स डायमंड ही हम क्या करेंगे? फिल करेंगे। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। टिल्ट क्या है? टिल्ट, टिल्ट का हमको बताना है सिनोनिम्स। क्या बताना है फ्रेंड? सिनोनिम्स। देखिए टिल्ट ऐसी, ऐसा स्थान जैसे कोई नदी है, नदी जैसे इधर हम हैं, इधर एक किनारा है, एक इधर किनारा है, इसके बीच की जो ये दूरी है उसे हम क्या बोलते हैं? टिल्ट। क्या बोलते हैं फ्रेंड? टिल्ट करना, है ना, उसके बीच की दूरी को मापना। तो उसे हम क्या बोलेंगे? स्लैंट। स्लैंट मीन्स होता है कोई चीज को क्या करना? तिरछा करना। क्या करना फ्रेंड? तिरछा करना, टेढ़ा करना। स्ट्रेटन मतलब कोई चीज को सीधा करना, स्ट्रेटन होता है। सपोर्ट, किसी को सपोर्ट करना मतलब सहायता करना, ठीक है। क्रॉस, क्रॉस मीन्स होता है किसी दूरी को मापना, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा? टिल्ट का क्रॉस बन जाएगा। क्या बन जाएगा? क्रॉस। सो राइट ऑप्शन सी बन जाएगा। ओके, देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। गैरलुअस, गॉर्लियस मीन्स क्या होता है? इसका सिनोनिम्स बताना है। गॉर्लियस मीन्स होता है जो ज़्यादा बातचीत करते हैं। क्या होता है? जो ज़्यादा बात, बात करना पसंद करते हैं, ठीक है। ज़्यादा बात करने वाले लोग क्या कहलाते हैं? गैरलुअस कहलाते हैं, ठीक है।
चलिए देख लेते हैं इसका ऑप्शन क्या है। गुटरल, गुटरल मीन्स क्या होता है? गुटरल मीन्स होता है कंठस्थ करना। क्या होता है? किसी चीज़ को याद करना, ठीक है। थ्रोटी क्या होता है? थ्रोटी मीन्स होता है गला। कंसाइज मीन्स क्या होता है? छोटा करना। क्या होता है फ्रेंड? छोटा करना। और टॉकेटिव मीन्स होता है जो ज़्यादा बात करने वाले लोग हों, ठीक है, जिसको बातें ज़्यादा करना पसंद हो। तो गैलुअस का हमारा सिनोनिम्स का बन जाएगा डी, टॉकेटिव। क्या बन जाएगा फ्रेंड? टॉकेटिव। ओके, चलिए देख लेते हैं next question. He would certainly have been drowned if did not know to swim. No error. He would certainly, अब देखिए इसमें क्या है, he would certainly have been, यहाँ पे सर्टेनली बीच में लगा दिया गया है जो कि बिल्कुल रॉन्ग है, ठीक है। यहाँ पे कहाँ पे लगाया जाएगा? ये वर्ब के पहले आएगी, ठीक है। कहाँ पे लगाया जाएगा? वर्ब के पहले। He would have been drowned certain, तो इसमें किस पार्ट में एरर है? ए पार्ट में एरर। ओके, चलिए देख लेते हैं next. The municipality is going to build a new school here. अब देखिए यहाँ तक तो बिल्कुल सही है, म्यूनसिपैलिटी मतलब ये हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है तो ये सही है, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो इन्फिनिटिव बनाया गया है टू बिल्ड, अभी टू के साथ कोई मतलब कि वर्ब लगाई जाती है तो वहाँ पे वर्ब हमेशा किस फॉर्म में आती है? सिंगुलर में। किस फॉर्म में? फर्स्ट फॉर्म में। तो यहाँ पे बिल्ड, बिल्ड यहाँ पे थर्ड फॉर्म में दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? टू बिल्ड, ठीक है। तो इसका किस पार्ट में एरर है? सेकंड पार्ट में एरर है। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। जितने भी इम्पार्ट जितने भी क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ओके, चलिए अब देखिए, I wish I the prime minister of India have been was exact word. देखिए जब इस टाइप के सेंटेंस होते हैं, किस टाइप के? इमेजिनरी वाले। किस टाइप के सेंटेंस? इमेजिनरी वाले, ठीक है, मतलब कि काल्पनिक सेंटेंस जिसकी हम सिर्फ क्या कर सकते हैं? कल्पना कर सकते हैं, ठीक है। जब भी इस टाइप के सेंटेंस हो जो कल्पना करने वाले, तो उन सेंटेंस में हमेशा क्या लगाते हैं? वर लगाते हैं। कौन सी फॉर्म आती है? वर आती है, ठीक है। तो आई विश, काश, I were the prime minister of India, काश मैं इंडिया का क्या होता? प्राइम मिनिस्टर होता है, प्राइम प्रधानमंत्री होता है। ये क्या है? मेरी काल्पनिक इच्छा। आई विश, मेरी इच्छा है कि मैं क्या होता? इंडिया का प्राइम मिनिस्टर होता। तो ये हमारे कैसे सेंटेंस है? इमेजिनरी सेंटेंस है, ठीक है। तो जब भी इमेजिनरी सेंटेंस की बात की जाती है तो यहाँ पे वर्ब फॉर्म क्या लगाएंगे?
वर। क्या लगाएंगे? वर। सो राइट ऑप्शन इसका क्या बन जाएगा? डी। ओके, तो ये बात आपको बिल्कुल याद रख लेनी है कि हमेशा यही फॉर्म यूज होती है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। इसमें वर्ब फॉर्म आपको फिल करना है। क्या फिल करना है? वर्ब फॉर्म आपको फिल करना है। देख लेते हैं इसमें वर्ब फॉर्म क्या है। देखिए, you and he well known in the college. You and he, you and he, तुम और वह, है ना, तुम और वह। तो इसके अकॉर्डिंग क्या आएगा? वेल नोन, है ना, क्या आएगा? Well known in the college. ठीक है, तुम और वह, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आएगा आपका इज। क्या आएगा? इज। क्या आएगा फ्रेंड? इज आएगा। सो राइट ऑप्शन इसका क्या बन जाएगा? A. You and he is well known in the college. Okay, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। अब इसमें आपको प्रीपोजिशन भरना है। देखिए, I am shocked your behaviour. अब देखिए, ये जो शॉक्ड है, ये शॉक्ड हमेशा अपने साथ क्या प्रीपोजिशन लेता है? हमेशा एट लेता है। क्या लेते हैं फ्रेंड? एट लेता है। ठीक है, तो शॉक्ड एट मतलब कि मैं तुम्हारे इस रूड बिहेवियर से क्या हो गया हूँ? शॉक्ड हो गया हूँ। ठीक है, सरप्राइज्ड हो गए हैं, शॉक्ड हो गया हूँ उस टाइप से। तो यहाँ पे इसका जो राइट ऑप्शन क्या बनेगा? A, shocked at. I am shocked at your rude behaviour. With नहीं होगा, ओवर भी नहीं होगा, अबाउट भी नहीं होगा। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये भी हमारा प्रीपोजिशन है। देखिए, बिवे, हाँ, beware pickpockets about of over with. अब देखिए, जब भी इस टाइप के सेंटेंस आ जाते हैं, ठीक है, जब भी इस टाइप के सेंटेंस आ जाते हैं, बिवेयर पिक पॉकेट्स, है ना, मतलब कि जेब खतरों से क्या रहें, सावधान रहें। ठीक है, तो यहाँ पे बिहेवियर के साथ हमेशा क्या लगाया जाता है? हमेशा ऑफ आता है। क्या आता है प्रीपोजिशन? हमेशा ऑफ आती है। ठीक है, तो आपको ये बात याद रख लेना है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा? B, beware of pickpockets. Okay, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इसमें स्पेलिंग रॉन्ग बताना है, कौन सी स्पेलिंग आपकी रॉन्ग है। ठीक है, चलो देख लेते हैं। सबसे पहली स्पेलिंग क्या है? सबसे पहली स्पेलिंग है रेजोनेंट। क्या है फ्रेंड? रेजोनेंट। अब रेजोनेंट क्या होता है? रेजोनेंट मीन्स होता है गुंजयमान। क्या होता है?
गुंजयमान होता है। ठीक है, तो इसकी स्पेलिंग देखिए, जो रेजोनेंट है, रेजोनेंट की स्पेलिंग होती है R E S O N A N T, ये होते हैं। और इसमें क्या है, ई लगा दिए गए, तो यही स्पेलिंग आपकी क्या हो गई, रॉन्ग होगी। परमानेंट, परमानेंट की स्पेलिंग सही है, P E R M A N E N T. Redundant की स्पेलिंग भी सही है, R E D U N D A N T. ठीक है, ये क्या हो गया हमारा, ये हमारा बन गया रिडंडेंट। क्या बन गया फ्रेंड, रिडंडेंट। ठीक है, और रिडंडेंट मीन्स क्या होता है, रिडंडेंट मीन्स होता है अनावश्यक। क्या होता है फ्रेंड, अनावश्यक होता है। ठीक है, तो ये हमारी रिडंडेंट की स्पेलिंग बिल्कुल जो राइट लिखी हुई है। अब देख लेते हैं रिस्प्लेंडेंट की। ठीक है, रिस्प्लेंडेंट की देख लेते हैं ये spelling R E S P L E N D E N T. इसका इसका मीन्स क्या होता है, दे दीप्यमान हो जाता है। क्या हो जाता है, दे दीप्यमान, ये इसका मीन्स हो जाता है। ओके, तो राइट ऑप्शन क्या बन गया, ए, क्योंकि ए जो, जो रेजोनेंट की स्पेलिंग है वो रॉन्ग लिखी हुई है। ठीक है, देख लेते हैं दूसरा, इसमें भी स्पेलिंग को क्या बताना है, मिस स्पेलिंग बताना है। तो देख लेते हैं, जो पहली स्पेलिंग है गाउस, ये स्पेलिंग क्या होती है, इसका मीन्स क्या होता है, थाह लेना, किसी चीज को क्या कर लेना, थाह लेना, माप लेना। ठीक है, तो ये स्पेलिंग बिल्कुल सही है आपकी। फिर देख लेते हैं ऑसिलेट करना, क्या है, ऑसिलेट करना। ऑसिलेट मीन्स होता है हिलाना। क्या होता है, हिलाना। तो ये भी स्पेलिंग एकदम सही है, O S C I double L A T E. ठीक है, तो ये क्या हो गया हमारे ऑसिलेट। ऑसिलेट मीन्स क्या होता है, ऑसिलेट मीन्स होता है हिलाना। ठीक है, अब वैसिलेट क्या होता है, वैसिलेट मीन्स होता है हमारा संदेह करना। क्या होता है फ्रेंड, संदेह करना, किसी पर शक करना। ओके, ये होता है वैसिलेट। तो इसकी भी स्पेलिंग सही है, V O O sorry V A double C I L A T E. ठीक है, इसकी स्पेलिंग भी बिल्कुल क्या है, बिल्कुल एकदम सही है। ओके, चलिए अब देख लेते हैं कंजुगेट की स्पेलिंग। ठीक है, तो यहाँ पे S C O N S U G A T E ये होगा कंजुगेट। ओके, ये स्पेलिंग इसकी रॉन्ग है। सो राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा, डी। तो चलिए ये थे हमारे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस सेट से सेशन आपका ग्यारह है, ठीक है। तो कैसे लगे ये आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन, आप अपना फीडबैक ज़रूर दें और बताएं कि आपके लिए कितने मोस्टफुल हैं, ठीक है, कितने इम्पॉर्टेंट हैं और आपके एग्ज़ाम के लिए बेनिफिशियल हो रहे हैं या नहीं, ठीक है। चलिए चलिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ठीक है, जिससे हमारे सारे नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। और अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, सेशन शेयर करें। Thank you so much.